हेलो गाइस, नमस्कार। VP Tyre Knowledge में आपका स्वागत है। तो गाइस यार आज की वीडियो में बात करने वाला हूँ जो हमारा Tata ACE जो आता है, Tata ACE यानी कि छोटा हाथी, उसके रियर टायर के बारे में। तो चलिए वीडियो करते स्टार्ट, और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना गाइस। तो गाइस इस चैनल पर जो भी जानकारी मिलेगी आपको सही मिलेगी, गलत नहीं, क्योंकि मैं टायर ट्रेड में ही काम करता हूँ तो मुझे पता है कि कौन सी गाड़ी के लिए कौन सा टायर बेस्ट है। तो गाइस आप मुझे कमेंट बॉक्स में भी आप बता सकते हो। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ इस टायर के बारे में क्या क्या आपको फीचर मिलते हैं इसमें देखने के लिए और क्या क्या आपको बेनिफिट मिलेंगे इस टायर से। तो सभी जानकारी मैं आपको इस टायर के बारे में बताऊंगा। तो ये देख सकते हो गाइस, ये MRF का टायर है। तो गाइस अगर इसकी मॉडल की बात करें तो ये देख सकते हो गाइस, ये सवारी लग के नाम से ये टायर आता है गाइस, और ये नाइलॉन का होता है गाइस। तो बहुत ही अच्छा टायर है, आप इस टायर को डलवा सकते हो। अगर इसकी साइज़ की बात करें तो मैं आपको साइज़ भी दिखा देता हूँ इसका। तो ये देख सकते हो गाइस, एक सौ पैंसठ डी बारह इसका साइज़ होता है और ये आठ प्लाई का होता है गाइस। गाइस जो ओरिजिनल साइज़ होता है Tata ACE में जो लगता है हमारा, तो जो ओरिजिनल साइज़ होता है एक सौ पचपन डी बारह होता है, लेकिन आप एक सौ पैंसठ डी बारह डाल सकते हो ओवरलोड के लिए, जैसे किसी ने ज़्यादा लोडिंग के काम है तो ये एक सौ पैंसठ डी बारह डाल सकते हो आप। तो ये देख सकते हो गाइस, इसका पैटर्न देख सकते हो, काफ़ी अच्छा खूबसूरत पैटर्न है एंड रबड़ क्वालिटी भी इसकी बेस्ट है। और ये देख सकते हो गाइस, इसका जो लग लग पैटर्न होता है, यानी कि अगर हमारी गाड़ी कच्चे या पक्के में चलती है तो ब्रेकिंग इस टायर से फास्ट आएगी। तो गाइस ये देख सकते हो मैक्सिमम लोड या सिंगल लोड है 580 के जी एस और डबल है 530 के जी एस। तो गाइस इसमें क्या है कि अगर हमारी गाड़ी में अंडर लोड या ओवरलोड कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, अंडर लोड और ओवरलोड दोनों के लिए बहुत ही बेहतरीन टायर है गाइस। तो ये ओवरलोड के लिए ज़्यादा आई टायर और ये MRF का टायर होता है गाइस। तो आप इस टायर को डलवा सकते हो और ये सवारी लग के नाम से ये टायर आता है गाइस। तो बहुत ही अच्छा टायर है, सुपीरियर परफॉर्मेंस है एंड हाई क्वालिटी है इस टायर की और ओवरलोड के लिए बहुत ही बेहतरीन टायर है गाइस। तो ये जो हमारा ओरिजिनल साइज़ होता है गाइस एक सौ पचपन डी बारह होता है, लेकिन आप इस टायर को डलवा सकते हो एक सौ पैंसठ डी बारह। इसकी जो चौड़ाई होती है गाइस थोड़ी सी एक सौ पैंसठ होती है ना, उसकी एक सौ पचपन होती है, तो दस एम एम चौड़ाई इसकी ज़्यादा होती है और लोडिंग के लिए बहुत ही बेहतरीन टायर है। तो आप इस टायर को डलवा सकते हो गाइस। तो गाइस अगर इसकी वारंटी की बात करें तो इसकी वारंटी थ्री इयर्स वारंटी होती है मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट की। तो आप इस टायर को डलवा सकते हो, बहुत ही अच्छा टायर है, लग पैटर्न है, कच्चे पक्के में कहीं भी चलो तो इससे यानी कि ब्रेकिंग भी फास्ट आएगी इस टायर से और बहुत ही अच्छा टायर है यानी कि। तो आप इस टायर को डलवा सकते हो और माइलेज देख सकते हो, माइलेज में भी अच्छा है। तो गाइस अगर इसकी माइलेज की बात करें तो ये साठ सत्तर हज़ार किलोमीटर आराम से आपको ये सर्विस दे देगा। तो गाइस आप इस टायर को डलवा सकते हो। तो तो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो प्लीज़ चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना गाइस, और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को भी लाइक कर देना गाइस। धन्यवाद।